जोशी मट में आई तवाही से काफी नुकसान हुआ है ग्लेशियर की चपेट में कई घर आ गए हैं वहीं हरिद्वार, रिशिकेश और श्रीनगर के अलावा राजी के पहाडी जिलों को अलट कर दिया गया है इसके अलावा घटना में लापता हुए मजदूरों की लगातार खोज की जा रही है चमोली जिला प्रशासन, SDRF के अधिकारी और कर्मचारी भी मौके पर पहुच गए है साथी लोगों से लगातार गंगा नदी के किनारे नहीं जाने की अपील की जा रही है इसके अलावा CM त्रिवेंदर सिंग रावत खुद भी आपदा प्रभावित छेतरों के लिए रवाना हो गए लेकिन प्रभावित इलाकों में लगातार SDRF की टीम्स रेस्क्यू अभियान चला रही है वहीं श्री नगर के टैम से भी पानी खाली किये जाने की तैयारी की जा रही है हर खबर में होगी हमारी नज़र खबरों से जुढने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल ऐकन दबाना ना भुले